नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सी न्यूज के इस बुलेटिन में और मैं हूँ आपके साथ अंशिका। भारत में कोरोना वायरस के नए मामलों में लगातार कमी देखने को मिल रही है। देश में कोरोना वायरस के साठ हजार से कुछ ज्यादा नए मामले सामने आए। इस दौरान देश में 24 घंटों में 2726 कोरोना मरीजों की वायरस की वजह से मौत हो गई।
भारत में कोरोना वायरस के नए मामलों में लगातार कमी देखने को मिल रही है। देश में कोरोना के साठ हजार से कुछ ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान देश में 24 घंटों में 2726 मरीजों की कोरोना वायरस की वजह से मौत हो गई है। मृतकों की संख्या में आज कमी देखी गई, जो कि पिछले कुछ दिनों से लगातार तीन हजार के ऊपर आ रहे थे। नए मामलों के साथ देश में संक्रमण के कुल मामले दो करोड़ पचानवे लाख से ऊपर यानी दो करोड़ पचानवे लाख सत्तर हजार आठ सौ इक्यासी पहुँच गए हैं, जबकि अब तक तीन लाख सतहत्तर हजार इकतीस लोगों की कोविड नाइन्टीन के चलते जान जा चुकी है। कुल एक्टिव केस नौ लाख तेरह हजार तीन सौ अठहत्तर रह गए हैं। देश में कोरोना महामारी आंकड़े इस प्रकार हैं। बीते 24 घंटों में कुल नए केस आए उनसठ हजार नौ सौ अट्ठावन, बीते 24 घंटों में कुल ठीक हुए एक दशमलव एक सात लाख, बीते 24 घंटों में कुल मौतें दो हजार सात सौ बत्तीस, अब तक कुल संक्रमित हो चुके मरीज दो दशमलव नौ पाँच करोड़, अब तक ठीक हुए दो दशमलव आठ दो करोड़। हालाँकि अब तक कुल मौतें हो चुकी हैं तीन दशमलव सात सात लाख। अभी इलाज करा रहे मरीजों की कुल संख्या है नौ दशमलव शून्य आठ लाख। देश के 12 राज्यों में पूर्ण लॉकडाउन जैसी पाबंदियाँ हैं। इनमें हिमाचल प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मिजोरम, गोवा, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल और पुडुचेरी शामिल हैं। यहाँ पिछले लॉकडाउन जैसे ही कड़े प्रतिबंध लगाए गए हैं। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।
आगरा की तमाम खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल, फॉलो कीजिए हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।